हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशन educator भर्ती प्रक्रिया से जुड़ी हुई आ रही बड़ी अपडेट के बारे में। भर्ती प्रक्रिया पर सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को सख्त निर्देश बेसिक शिक्षा विभाग से। आवेदन फॉर्म भरने की last date 12 नवंबर, क्या है खबर उसको भी जानेंगे। पाँच हजार तिरासी पदों पर स्पेशल प्रोफेशन educator भर्ती में कैटेगरी वाइज पदों का डाटा हुआ जारी, सेवायोजन आईडी करेक्शन डेट जारी, क्या-क्या सुधार कर सकते हैं वो सभी भाई बहन जिनकी सेवायोजन आईडी में किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो चुकी है उसको लेकर के महत्वपूर्ण जानकारी है। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक चैनल से जुड़े नहीं जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की सही सटीक और ऑफिशियल तथा लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो और सबसे पहले बात करेंगे ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशन educator भर्ती में आवेदन फॉर्म भरने को लेकर के सबसे पहली और आवश्यक शर्त सेवायोजन पोर्टल से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, जितनी भी उत्तर प्रदेश में आउटसोर्सिंग संविदा भर्तियां होती हैं सब में आवेदन की प्रक्रिया सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से संपादित होती है और सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से जितनी भी वैकेंसियों के आवेदन फॉर्म भराए जाते हैं उसमें सबसे पहले आप सभी को सेवायोजन पोर्टल पर अपनी एक आईडी और पासवर्ड करके अपने रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को कंप्लीट करना होता है। और रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में आप सभी अपनी कंप्लीट जानकारी को फिलअप करते हैं नौ स्टेप के अंदर और नौ स्टेप कंप्लीट होने के बाद सेवायोजन पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है। अब आप सभी को यहाँ पर बता दें, बहुत सारे हमारे भाई बहन या तो खुद सेवायोजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करते हैं या साइबर कैफे में जाकर के सेवायोजन पोर्टल से पर रजिस्ट्रेशन करवाते हैं। ऐसे में क्या होता है कि जल्दबाजी में बहुत कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं हमारी सेवायोजन आईडी में। तो ऐसे में आप सेवायोजन पोर्टल की तरफ से आप सभी लोग अपनी आईडी जो बनाई है सेवायोजन पोर्टल पर और उसमें अगर किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक हो गई है, कोई गलत जानकारी फिलअप हो गई है तो उसको आप अपडेट कर सकते हैं, यानी उसे एडिट करके सही कर सकते हैं। तो कौन-कौन सी जानकारियां सेवायोजन पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन जो है उसमें आप सही कर सकते हैं और किसको नहीं सही कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोगों ने अगर अपना सेवायोजन पोर्टल रजिस्ट्रेशन जिन भाई बहनों ने कंप्लीट कर लिया है और अगर उनकी सेवायोजन रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस में किसी प्रकार की कोई भी मिस्टेक हुई है तो वो यहाँ पर देख लें और क्या-क्या चीजें वो सुधार लेते हैं। बहुत सारे भाई बहनों का कमेंट आता है कि सर हमारे सेवायोजन रजिस्ट्रेशन करते समय जो है शैक्षिक योग्यताओं में गड़बड़ी हो गई है, क्या हम उसे सुधार सकते हैं या नहीं सुधार सकते हैं। तो इसी को लेकर के ये जानकारी है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, जिन भाई बहनों की सेवायोजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है और उनके रजिस्ट्रेशन करते समय कि किसी भी प्रकार की कोई गलत जानकारी भर गई है तो यहाँ पर वो एडिट कर सकते हैं। और एडिट केवल और केवल क्या किया जा सकता है, तो यहाँ पर केवल आप अपनी शैक्षिक योग्यताओं में अगर किसी प्रकार की मिस्टेक हुई है तो आप एडिट कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने जो एक्सपीरियंस जो ऐड किया है यानी कार्य अनुभव या स्किल्स जो ऐड करी है उसमें अगर किसी प्रकार की जो है गलती हुई है तो आप उसे सुधार सकते हैं। बाकी अन्य कोई भी जानकारियां आप अपने रजिस्ट्रेशन में करेक्ट नहीं कर पाएंगे, ये चीज आप समझ लीजिए। तो सिर्फ दो ही प्रकार की जानकारियां आप एडिट कर सकते हैं, एक तो शैक्षिक योग्यता से संबंधित, दूसरी कार्य अनुभव और कौशल से संबंधित जानकारियां आप अपने रजिस्ट्रेशन में कभी भी एडिट कर सकते हैं और इसके लिए कोई last date नहीं है दोस्तों, ये आप सभी लोग कंफर्म समझ लें। अब बात कर लेते हैं स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर में पांच हजार तिरासी पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है उसमें कैटेगरी वाइज जो डाटा डिवाइड किया गया है, तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो ये पांच हजार तिरासी पदों पर ई स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटरों की नियुक्ति की जानी है छह से आठ तक के विद्यालयों में, उनको चार कैटेगरी के अंतर्गत डिवाइड करके जो है भरा जाएगा। पहली कैटेगरी आप सभी लोग जानते हैं इंजीनियरिंग एंड वर्कशॉप की है, दूसरी आप सभी लोग जानते हैं एनर्जी एंड इन्वायरमेंट की है, तीसरी एग्रीकल्चर नर्सरी एंड गार्डनिंग की है और चौथी है होम एंड हेल्थ की। तो इन कैटेगरी वाइज जो है जिले से पदों का डाटा जारी कर दिया गया है, किस कैटेगरी के कितने पद रिक्त हैं, वहां पर कितने पदों पर नियुक्ति होगी, ये जानकारी यहां पर आप सभी लोगों के लिए निकलकर सामने आ चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप सभी लोग देख सकते हैं ये एक जिले का डाटा है, इसी तरीके से सभी जिलों को डाटा जो है वो कैटेगरी वाइज निकलकर सामने आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं इंजीनियरिंग एंड वर्कशॉप के अंतर्गत जो नियुक्तियां की जाएंगी स्पेशल प्रोफेशन एजुकेटर की, उसमें ग्यारह पद को दिया गया है यहाँ पर और इनकी शैक्षिक योग्यता देख सकते हैं टेक्निकल इंस्ट्रक्टर इंजीनियरिंग वर्कशॉप के रूप में यहाँ पर जो है लिस्टेड किया गया है इस वैकेंसी को और इसके लिए यहाँ पर जो है शैक्षिक योग्यता भी आप सभी लोग देख सकते हैं क्या होनी चाहिए। और इसके साथ साथ अगला जो पद है यहाँ पर वो आप सभी लोग देख सकते हैं, ये जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से जो है official डाटा है वही आप सभी के साथ यहाँ डिस्कस किया जा रहा है। और अगली पोस्ट यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं जो है technical instructor energy and environment के रूप में जो कैटेगरी वाइज किया गया है, इसके लिए भी ग्यारह पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी और इसके लिए भी शैक्षिक योग्यता यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं मेंशन की गई क्या क्या रहने वाली है। बाकी पिछली वीडियोज के माध्यम से हमने शैक्षिक योग्यताओं के बारे में डिटेल जानकारी दी है। अगला जो कैटेगरी है वो आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये सुल्तानपुर जिले के लिए जो है कैटेगरी वाइज डाटा है। अगला है एग्रीकल्चर नर्सरी गार्डनिंग, इसके लिए आप सभी लोग देख सकते हैं बीएससी एग्रीकल्चर आपको चाहिए और इसके लिए सुल्तानपुर जिले में दस पद जो हैं वो रिक्त हैं। अगला जो आपकी कैटेगरी है वो है होम एंड हेल्थ के लिए, होम और हेल्थ के लिए है और वहां पर भी देख सकते हैं आप सभी लोग यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है होम एंड हेल्थ के लिए ये देख लीजिए, होम एंड हेल्थ की कैटेगरी के अंतर्गत बीएससी होम साइंस वाले आवेदन कर सकते हैं, आईटीआई फूड प्रोडक्शन वाले कर सकते हैं, आईटीआई फैशन डिजाइनिंग वाले कर सकते हैं और आईटीआई सेविंग टेक्नोलॉजी वाले कर सकते हैं। और कुल 10 पद यहाँ पर जो है इस कैटेगरी के अंतर्गत रिक्त रखे गए हैं। बाकी ये ऑफिशियल जानकारी है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई इंटरफेरेंस नहीं किया गया है। बीएसए की तरफ से यहाँ पर जो ऑफिशियल डाटा जारी किया गया है उसी के अकॉर्डिंग यह जानकारी शेयर की जा रही है। और देख सकते हैं आप सभी लोग कि यह जानकारी जो है रिपोर्टिंग अधिकारी उपेंद्र गुप्ता, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सुल्तानपुर की तरफ से जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के तहत आप सभी के साथ डिस्कस की गई। तो कुल मिलाकर के इस तरीके से पांच हजार तिरासी पद जो सभी पचहत्तर जिलों के लिए निकलकर सामने आ रहे हैं, उसमें इसी तरीके से जिलेवार कैटेगराइज किया जाएगा इन सभी पदों को और उतने ही पदों के सापेक्ष आवेदन की प्रक्रिया जो है वो संपादित कराई जाएगी। अब मूव कर लेते हैं ECCE educator भर्ती में आवेदन प्रक्रिया और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। दोस्तों आप सभी लोगों को बता दें कि ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती के बारे में बहुत सारे लोगों को कोई भी जानकारी नहीं है, ना तो ऑफिशियल और अनऑफिशियल जानकारी वो शेयर करके विभिन्न सोशल मीडिया साइट्स जैसे यूट्यूब चैनल हो गए, Telegram Channel हो गए, व्हाट्सएप ग्रुप हो गए, वहां पर फर्जी जानकारियां शेयर करके इस भर्ती से संबंधित अभ्यर्थी यानी जो इसमें आवेदन करना चाहते हैं उनको गुमराह करते रहते हैं। आए दिन एक ऐसी खबर डाल देंगे जिससे वो परेशान होते रहते हैं। इसीलिए आप सभी को बता दें, भ्रामक खबरों से आपको अगर बचना है तो किसी एक चैनल पर, हम ये नहीं कहते हम पर आप रिलाई करके हमसे जुड़िए, आपको जो लगे कि ये ट्रस्टवर्थी खबरें हमको देता है ऑफिशियल, उस चैनल से जुड़ जाएं और इधर उधर भटकना छोड़ दें। और आपको ऑफिशियल अपडेट हम तो डिस्कस ही करते हैं, अनऑफिशियल तो बहुत सारे लोग डिस्कस करते हैं, तो यहाँ पर चीजें आप सभी लोगों को सही ही दी जाएंगी, फालतू की चीजें आपके साथ शेयर नहीं की जाएंगी। तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सर भर्ती होगी या नहीं होगी, तो आप सभी लोग पेशेंस बनाए रखें, भर्ती हंड्रेड परसेंट होगी क्योंकि विभाग की तरफ से अप्रूव्ड भर्ती है, प्रोसेस सारे जिलों में चल रहा है। यहाँ पर जो अपडेट आप सभी के लिए निकल कर सामने आ रही वो बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दोस्तों आवेदन फॉर्म भरने की last date 22 नवंबर क्या है ये अपडेट दोस्तों आप सभी को बता दें, ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती में आवेदन फॉर्म भरने की डेट को लेकर के ये एक फर्जी जो है खबर सोशल मीडिया पर वायरल की जा रही और इसको लेकर के बहुत सारे भाई बहन हमारे डिस्टर्ब और परेशान हैं। और उस खबर में कहा जा रहा है कि ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती में सभी जिलों में आवेदन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 22 नवंबर है। दोस्तों ये बात बिल्कुल समझ से परे है, जब अभी सभी जिलों में सेवा प्रदाता एजेंसी का चयन नहीं हुआ है तो वहां पर आवेदन प्रक्रिया कैसे शुरू हो गई, और अगर आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई तो क्या मात्र सात दिनों के अंदर भर्ती प्रक्रिया में आवेदन की प्रक्रिया सभी पचहत्तर जिलों में कंप्लीट कराई जा सकती है? बिल्कुल भी नहीं कराई जा सकती है। तो ये जो खबर शेयर की जा रही कि बाईस नवंबर last date है ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती में, तो ये पूरी तरीके से फेक और फर्जी है। ये मात्र अफवाह फैलाई जा रही आप सभी को भ्रमित करने के लिए। ऐसी खबरों से और ऐसी खबर शेयर करने वाले लोगों से आप सभी लोग दूरी बना करके रखें, अन्यथा कहीं ऐसा ना हो कि आप के लिए जब ऑफिशियल आवेदन प्रक्रिया शुरू हो तब आप आवेदन करने से वंचित हो जाएं ऐसे भ्रामक लोगों के चक्कर में फंस करके। तो कुल मिलाकर के अभी किसी भी जिले में ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती में आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। बिल्कुल इसको लेकर के बिल्कुल आप सभी लोग निश्चिंत रहें। जैसे ही ऑफिशियल किसी भी जिले में आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी आपको चैनल के माध्यम से सूचित किया जाएगा और डिटेल्ड जानकारी वहां पर डिस्कस की जाएगी। और यहां पर एक बात और आप सभी लोग समझ लें कि किसी भी जिले में अगर आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी तो उसकी एक ऑफिशियल विज्ञप्ति उस जिले के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से जारी की जाएगी और अखबारों में यानी दो से तीन अखबारों में उस ऑफिशियल विज्ञप्ति को पब्लिश भी कराया जाएगा। उसके बाद आवेदन शुरू होंगे। ये चीज बिल्कुल आप सभी लोग गांठ बांध लीजिए। उससे पहले आवेदन की प्रक्रिया शुरू करने को और last date को लेकर के अगर कोई कह रहा है कि ये last date है आवेदन करने की, तो वो पूरी तरीके से फेक खबर ही आप सभी को बता रहा है। तो ये खबर पूरी तरीके से फेक है, इस पे किसी भी व्यक्ति की बातों पर आपको रिलाई नहीं करना है। किसी भी जिले में अभी आवेदन नहीं शुरू हुए हैं। हालांकि आप सभी लोग जानते हैं पीलीभीत, देवरिया, सुल्तानपुर, इन जिलों में सेवा प्रदाता एजेंसी का चयन अपने अंतिम चरण में है। त्रिस्तरीय जो इसका एवोल्यूशन होता है, टेक्निकल होता है और उसके बाद एक और होता है, ये दोनों एवोल्यूशन की प्रक्रिया अंडर प्रोसेस है। इसके बाद आरए ग्रांट होगा। आरए ग्रांट होने के बाद में आप सभी की जो है आगे प्रक्रिया बढ़ाने के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू कराई जाएगी सेवा प्रदाता एजेंसियों के द्वारा। और अभी तक किसी भी जिले में फाइनली सेवा प्रदाता एजेंसी का चयन नहीं हुआ है, ये आपको अप्रूव्ड करके हम बता रहे हैं ऑफिशियल जानकारी के अकॉर्डिंग। जैसे ही आप सेवा प्रदाता एजेंसी का चयन होगा तुरंत आवेदन की प्रक्रिया शुरू करने को लेकर के ऑफिशियल विज्ञप्ति आएगी और आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अब जिन जिलों में सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन की प्रक्रिया अपने अंतिम चरण में है वहां पर नवंबर में आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और जिन जिलों में अभी सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन को लेकर के ऑफिशियल विज्ञप्तियां नहीं जारी की गई हैं, जेम पोर्टल पर बिड नहीं अपलोड की गई है, उन जिलों में आवेदन की प्रक्रिया दिसंबर माह में शुरू होगी। सभी भाई बहनों को पेशेंस पूर्वक इंतजार करना होगा। यहाँ पर आ रहा भर्ती प्रक्रिया पर सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को क्या सख्त निर्देश जारी हुए हैं निदेशालय की तरफ से। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती सरकार की प्रायोरिटी में है और सीधे महानिदेशक मैम की तरफ से इन दोनों भर्तियों को रेगुलेट किया जा रहा है। आप सभी लोगों को बता दें प्रत्येक महीने बेसिक शिक्षा विभाग की एक समीक्षा बैठक आयोजित की जाती है डीजी मैम की तरफ से, और इस महीने की जो है नवंबर लास्ट में आयोजित होने वाली समीक्षा बैठक से पहले सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को सख्त निर्देश डीजी मैम की तरफ से जारी किए गए हैं और स्पष्ट कहा गया है कि उत्तर प्रदेश के सभी 75 जिलों में सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन को लेकर के कार्रवाई पूरी कर ली जाए समीक्षा बैठक से पहले। अब सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से अपने अपने जिले में सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन को लेकर के official विज्ञप्तियां जारी करते हुए जेम पोर्टल पर बिड अपलोड करने की तैयारी की जा रही है और आप सभी को नवंबर के अंत तक ऑलमोस्ट सभी जिलों में सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन को लेकर के official विज्ञप्तियां देखने को मिलेंगी और उसके बाद आगे की कार्रवाई सुनिश्चित होगी। तो कुल मिलाकर के अगर आपको official अपडेट चाहिए, विभागीय अपडेट चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपको केवल सही और सटीक जानकारी ही देने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ये भर्ती बहुत सारे युवाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेरोजगारी के आलम में अगर आपको जीवन यापन करने के लिए एक छोटा सा भी सहारा मिल जाए तो बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसलिए जितने भी भाई बहन शैक्षिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं वो सभी इसमें आवेदन करेंगे और सभी का आवेदन कराना हमारी जिम्मेदारी है और इसलिए सभी तक official अपडेट पहुंचाना भी हमारी जिम्मेदारी है। अब इस जिम्मेदारी में आप सभी लोग थोड़ा सहयोग कर सकते हैं इस वीडियो को सभी साथियों तक शेयर करके। तो आज की महत्वपूर्ण वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने वाले सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो एक बार फिर से कहेंगे कि वीडियो को लाइक कर दीजिए हमें मोटिवेट करने के लिए और आप तक official अपडेट पहुंचाने के लिए। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जरूर जुड़ जाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।